Avi को खाना बनाने में सभी की मदद करना बहुत पसंद है। इस कहानी में वो रसोई घर में रखे सामान की खोजबीन करता है। आइए उसके साथ मिलकर अलग-अलग पैटर्न को ध्यान से देखें और उन्हें पहचानने की कोशिश करें। कहानी है रसोई घर में pattern. Original story Chop Chop Sizzle by Pratham Books. कहानी लिखी है Sanjana Kapur, चित्रांकन Debasmita Dasgupta, हिंदी में अनुवाद kavita kushawaha, कहानी का वाचन Asawari Doshi. Avi रसोई घर में है। आज सब एक साथ मिलकर खाना पका रहे हैं। नाना जी ने प्याज काटा, कटकट सुड़ सुड़, कटकट सुड़ सुड़। माँ को चाहिए हल्दी और दालचीनी। Avi ने दराज में देखा, नीला ढक्कन, लाल ढक्कन, सफेद ढक्कन, नीला ढक्कन। हम्म, Avi ने दो डिब्बे उठा लिए। पापा बड़े चम्मच से मिलाते हैं, सर छन छू पट। Avi को चाहिए मसूर की दाल। दालें सफेद डिब्बों में हैं। सफेद डिब्बा, सफेद डिब्बा, पीला डिब्बा, सफेद डिब्बा, सफेद डिब्बा। हम्म, Avi को मसूर की दाल मिल गई। Avi ने पापा की दाल धोने में मदद की। घुमाओ, हिलाओ, पानी बहाओ। घुमाओ, हिलाओ, पानी बहाओ, घुमाओ। कुकर की सीटी बजने ही वाली है। Avi को उसके बजने का इंतजार है। माँ ने गैस बंद कर दी। नानी सलाद काट रही है। Avi सलाद के टुकड़ों को थाली में सजा रहा है। एक खीरा, एक टमाटर, एक मिर्ची, एक खीरा। हम्म। Avi ने मेज पर खाने के लिए बर्तन लगाने में नाना जी की मदद की। एक थाली, एक कटोरी, एक चम्मच, एक गिलास, एक थाली, एक कटोरी। हाँ, सभी चीजों से बहुत अच्छी महक आ रही है। सब लोग खाने के लिए एक साथ बैठते हैं। Avi को एक साथ मिलकर खाना पकाने वाला दिन बहुत पसंद है। हमारे चारों ओर तरीके यानी पैटर्न है। हर चीज का कोई ना कोई तरीका या पैटर्न होता है। रसोई घर के डिब्बों का, मेज पर रखी थालियों का, सब्जियों को मिलाने और काटने का। अपने रसोई घर में तरीके या पैटर्न ढूंढे। ये कहानी आप फिर से पढ़े या सुने और उन तरीकों या पैटर्न को खोजे जिन पर शायद आपका ध्यान ना गया हो।
तो ऐसी अलग अलग दिलचस्प कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।